विदिशा के पठारी में दीपावली के बाद मोनपरमा के दिन मोन धारण करके मोनी बाबा की करीब 17 सदस्यों की टोली दिवारी गाते और नाचते हुए 12 गांव में पड़ने वाले सभी मंदिर पर जाकर मस्तक नवाकर परिक्रमा पूरी करते हैं। यह परंपरा क्षेत्र में आज भी वह लोग कायम रखे हुए हैं, नहीं तो पुरानी परंपरा अब देखने को भी नहीं मिलती है। बाबाई कला से सभी मोनी टोली सुबह गांव माता के नीचे से निकलकर मौन व्रत धारण करके गांव से निकलते हैं। टोली पूरे 12 गांव 51 किलोमीटर पैदल चलकर वापस उसी ग्राम में पहुंचती है जहां से शुरू होते हैं। फिर गौ माता के नीचे से निकलकर अपना व्रत तोड़ते हैं। उपकार ने बताया कि मैं पूरे 12 गांव करीबन 51 किलोमीटर पैदल चलते हुए भ्रमण करते हैं। हिंदू संस्कृति को जीवित बनाए रखे हुए हैं। उनके करीब 9 साल परिक्रमा के पूरे हो चुके हैं, 3 साल शेष रह गए हैं। 3 साल पूरे होने के बाद वह सभी गोवर्धन की परिक्रमा करके समापन करेंगे। विदिशा पठारी से आशीष सहले की रिपोर्ट।
हमारे बुंदेलखंड की परंपरा रीति है। हमारे देव महाराज के दर से मौन व्रत करके 12 गांव के मेले को जाते हैं। उधर से आन के हमारे इधर के सभी गांव देहात में जाके और ये धर्म कमाते हैं और पैदल यात्रा करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।